Friends, welcome to my YouTube channel. तो मेरी वीडियो में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कृष्ण जन्माष्टमी के बारे में। सबसे पहले कि कृष्ण जन्माष्टमी कब मनाई जाएगी, छः तारीख को या सात तारीख को। तो मैं आपको बता दूँ, कृष्ण जी का जन्म जो हुआ था भादों की कृष्ण अष्टमी की रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। तो छः तारीख को सुबह नौ बजे से और सात तारीख को दस बजे तक रोहिणी नक्षत्र रहेगा, इसलिए छः तारीख को जन्माष्टमी मनाना, व्रत करना, पूजा करना शुभ माना जाएगा। तो इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कृष्ण जन्माष्टमी है और आपको वो कौन सी दो चीज़ है जो आपको ख़रीद के लानी है और कृष्ण जी को शाम को अर्पित करनी है। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आपको पता चलेगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करें ताकि नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए बताते हैं वो कौन सी दो चीज़ें हैं जो आपको कल खरीद के लानी है और रात को कृष्ण जी को अर्पित करनी है। इससे आपके घर में नकारात्मकता खत्म हो जाएगी और आपकी जो भी मनोकामना है वो ज़रूर कृष्ण जी पूरी करेंगे। तो चलिए चलते हैं, बताते हैं।
तो दोस्तों, श्री कृष्ण जी का जब श्रृंगार किया जाता है तो उसमें बांसुरी और मोर पंख को बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया जाता है, क्योंकि बांसुरी और मोर पंख के बिना श्री कृष्ण जी का श्रृंगार अधूरा माना जाता है। और कल है जन्माष्टमी, और जन्माष्टमी पर आपको कौन सी दो चीज़ लेकर के आनी है वही मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगी। और श्री कृष्ण जी को बांसुरी बहुत ही ज़्यादा प्रिय मानी जाती है, क्योंकि जो श्री कृष्ण जी का जीवन भी था वो भी उद्देश्यों से पूर्ण था, उनके सारे काम उद्देश्य से भरे हुए थे, मानवता के हित में थे। और बांसुरी जो है, बांसुरी की तरह ही हमारा जीवन भी होना चाहिए, प्रेम से भरा हुआ। बांसुरी से जो स्वर निकलता है उसमें बहुत ही ज़्यादा प्रेम होता है। तो हमें सबके साथ प्रेम पूर्वक मिलजुल कर खुश होकर रहना चाहिए, यही हमें बांसुरी सिखाती है। और बांसुरी कृष्ण जी की बहुत ही ज़्यादा प्रिय भी है। तो कल के दिन आपको जन्माष्टमी के दिन आपको उस बांसुरी खरीद कर ज़रूर लेकर के आनी है और शाम की पूजा के वक्त श्री कृष्ण जी को अर्पित करनी है। ऐसा माना जाता है कि एक दिन राधा जी बांसुरी पर खड़े होकर डांस कर रही थी, नाच रही थी, तो महल में मोर भी उनके साथ नाचने लगे थे। तभी मोर का पंख गिर गया था और उसी मोर के पंख को राधा का प्रेम मानकर श्री कृष्ण जी ने अपने माथे पर सजा लिया था। तभी से श्री कृष्ण जी का मोर का पंख बहुत ही प्रिय माना जाता है। ये राधा के प्रेम का प्रतीक है, इसलिए श्री कृष्ण जी को मोर का पंख बहुत ही ज़्यादा प्रिय होता है और वो अपने मुकुट में सजा कर रखते हैं। तो मोर का पंख और बांसुरी, ये दोनों चीज़ आपको खरीद कर लेकर के आनी है कल जन्माष्टमी पर। और श्री कृष्ण जी को पूजा करते टाइम रात को जब उनका जन्म होगा और उनकी हम पूजा करेंगे और उनको भोग अर्पित करेंगे, उसमें बांसुरी और मोर पंख उनको अर्पित करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है, महत्व रखता है। तो कल जन्माष्टमी के दिन आप बांसुरी और मोर पंख ज़रूर खरीद कर लाएं और पूजा होते टाइम श्री कृष्ण जी को अपनी मनोकामना बोलकर उनको ये अर्पित कर दें दोनों चीज़। इससे आपके घर में सकारात्मकता भी आएगी, जो भी आपकी मनोकामना है वो श्री कृष्ण जी शीघ्र ही पूरी करेंगे, क्योंकि ये दोनों चीज़ें श्री कृष्ण जी को बहुत ही ज़्यादा प्रिय होती हैं। और मोर पंख राधा के प्रेम का प्रतीक है, तो उनको बहुत ज़्यादा प्रिय होता है और उनके मुकुट पर सजा रहता है। तो मोर पंख और बांसुरी कल खरीद कर लाएं और श्री कृष्ण जी को अर्पित करें। मेरी जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब।